बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम Bihar-Bihan में। कुछ पंक्तियों से मैं कार्यक्रम की शुरुआत करना चाहूंगी। क्या खोजते हो दुनिया में जब सब कुछ तेरे अंदर है? क्या खोजते हो दुनिया में जब सब कुछ तेरे अंदर है? क्या देखते हो औरों में जब मन ही तेरा दर्पण है? दुनिया बस एक दौड़ नहीं, तू अश्व नहीं है धावक। रुक कर खुद से बातें कर ले, अंतर्मन को शांत कर ले। जी हाँ, हम लगातार दौड़ते जा रहे हैं, हम लगातार कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें हम लगातार पकड़ने के लिए दौड़ते जा रहे हैं, उन्हें हासिल करने के लिए दौड़ते जा रहे हैं, लेकिन कभी-कभी एक ठहराव बेहद ज़रूरी है, रुकना बहुत ज़रूरी है ये आकलन करने के लिए कि आप सही दिशा में जा रहे हैं, क्या आपने अपने लिए जो लक्ष्य निर्धारित किए हैं वो आपके लिए सटीक है, सही है, और जिस गति से आप दौड़ रहे हैं क्या वो गति सही है। इन सारी चीज़ें जो है ना बहुत महत्वपूर्ण हो जाती हैं जब आप किसी चीज़ को प्राप्त करने के लिए दौड़ते हैं। जी हाँ, और कहते हैं कि अगर आप किसी लक्ष्य को पाना चाहते हैं, किसी लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी होता है कि आप अपने अंदर पॉजिटिव थॉट्स को इंस्टिल करें, यानी सकारात्मक विचारों को आत्मसात करें। जी हाँ, और जब सकारात्मकता की बात होती है, जब सकारात्मकता की बात होती है तो हम बात करते हैं पूजा की, अर्चना की, हम अपने जो भी हमारे इष्ट हैं उन्हें याद करने की बात करते हैं। और आज से नवरात्र की शुरुआत हो चुकी है और बहुत ही पावन ये जो माहौल होता है बहुत पावन होता है। आज सुबह से ही माता के अम्बे जगत जननी अम्बे माँ के जयकारे चारों तरफ लग रहे हैं और लग रहा है कि जैसे अम्बे माँ के जयकारों से हमारा मन झंकृत हो रहा है। बहुत ही सकारात्मक माहौल है चारों तरफ। तो चलिए इसी सकारात्मकता को, इसी पॉजिटिविटी को हम आगे लेकर चलते हैं और आपको बताते हैं कि आज का विचार क्या है।
हो सकता है हम ठोकर खाकर गिर पड़े, पर हम उठ सकते हैं। लड़ाई से भागने से तो इतना अच्छा ही है।
तुम्हें कोई पढ़ा नहीं सकता, कोई आध्यात्मिक नहीं बना सकता। तुमको सब कुछ खुद अंदर से सीखना है। आत्मा से अच्छा कोई शिक्षक नहीं है।
कि आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Vivekanand प्रसाद जी, जो कि Robotics Expert हैं। तो चलिए हम सब मिलकर स्वागत करते हैं हमारे आज के विशेष मेहमान का।
Thank you ma'am,
बहुत बहुत स्वागत है आपका Vivekanand ji.
thank you.
रोबोटिक्स एक ऐसा शब्द है जब हम आ, हमारे जहन में आता है या हम जब सुनते हैं, पढ़ते हैं या हमें नज़र भी कहीं आता है तो हमें लगता है कि सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली वहाँ हो रही हैं। ठीक है, पहले हम पार्शियल ऑटोमेशन की बात करते थे जहाँ पे थोड़ा हमारा इन्वॉल्वमेंट होता था और थोड़ा सा रोबोट्स का इन्वॉल्वमेंट या मशीन्स का इन्वॉल्वमेंट होता था, लेकिन अब हम कंप्लीट ऑटोमेशन की तरफ जा रहे हैं। तो ये जो कंप्लीट ऑटोमेशन है ये कितना रेलेवेंट होगा अभी के समय में, क्योंकि ये हम सबके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग रोबोट्स को सिर्फ एक मशीन के तौर पे जानते हैं जो आपके सारे काम कर देगा, आपके सारे काम कर सकता है। इसके अलावा भी बहुत सारे इसके ऐसे सेगमेंट्स हैं, फील्ड्स हैं जहां ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो रहा है।
हम्म हम्म।
तो हम आपसे जानना चाहेंगे ये जो फुली ऑटोमेशन की तरफ हम बढ़ रहे हैं धीरे धीरे, ये कितना रेलेवेंट होगा, कितना प्रासंगिक होगा?
सो बेसिकली अगर बात करें ऑटोमेशन की, तो ऑटोमेशन मतलब ये होता है कि कोई भी काम अगर अपने आप हो रहा है। रोबोटिक्स का इम्प्रोवाइजेशन, रोबोटिक्स का जो इम्प्लीमेंटेशन हुआ था, ये इसी के लिए हुआ था कि कोई भी टास्क को आप ऑटोमेट कर सकें। And basically robots are being used for this sole purpose. ये काम रोबोट्स सबसे अच्छा कर लेते हैं। अ, जो बात आपने कही कि पहले हम पार्शियल ऑटोमेशन पे थे, अभी हम लोग टोटल ऑटोमेशन की तरफ जा रहे हैं। टोटल ऑटोमेशन शायद पॉसिबल ना हो पाए क्योंकि रोबोट्स को चलाने के लिए इंसानों की ज़रूरत पड़ती है। रोबोट्स ऐसा नहीं होता है एक इंसान, जैसे हम पैदा होते हैं, हम सीखते हैं चीज़ों को, अ, हम बड़े होते हैं, फिर हम अ, खुद से करने लग जाते हैं। But we need different people in our lives कि कोई हमें किसी चीज़ में सपोर्ट करे, कोई हमें किसी चीज़ में सपोर्ट करे। Same goes with the robots. Robot अगर कुछ है तो वो अगर कोई काम कर रहा है, उसको भी कोई ना कोई चाहिए जो उसको बताए कि करना क्या है। जैसे मोबाइल फ़ोन्स देखिए आप, अ, एक तरह के रोबोट ही हैं बेसिकली।
एग्जैक्टली
जब बना था स्मार्टफोन और आज के स्मार्टफोन्स में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। सो उसको बना कौन रहा है? स्मार्टफोन्स स्मार्ट होते जा रहे हैं, लेकिन जितनी ज़्यादा हमारी स्मार्टनेस बढ़ रही है, स्मार्टफोन्स उतने ही स्मार्ट हो रहे हैं, क्योंकि हम बता रहे हैं क्या करना है। टोटल ऑटोमेशन का भी यही सी, आ, सीन है कि जब तक आ, एक पूरा एक आदमी तो लगेगा उसको आ, चलाने के लिए, तो टोटल ऑटोमेशन शायद अभी पॉसिबल नहीं है अगले चार पांच डेकेड्स में एटलीस्ट। टोटल ऑटोमेशन कहीं कहीं पे हो सकता है कि हाँ, आपने फैक्ट्री में लेट्स से आप गाड़ियाँ असेंबल करने की फैक्ट्री है, वहाँ पे आपने टोटल ऑटोमेशन डाल दिया, बट फिर भी आपको उन रोबोट्स को टाइम टू टाइम बताने के लिए लोग चाहिए होंगे, मॉनिटर करने के लिए बेसिकली कि चीज़ें सही हो रही हैं, नहीं हो रही हैं।
मॉनिटर करने के लिए।
आपने रोबोट लगा दिया, अगर कुछ गड़बड़ हो रहा है तो भी, बट ह्यूमन इंटरवेंशन की जो नीड होती है वो बहुत अलग होती है। हम चीज़ों को प्रोग्रामिंग के नज़रिए से नहीं देखते, रोबोट्स चीज़ों को प्रोग्रामिंग के नज़रिए से देखते हैं। जो उनके प्रोग्राम में नहीं लिखा है वो नहीं ऑपरेट करेंगे वो। But if we talk about humans तो हम प्रोग्राम्स पे नहीं चलते, आ, हमारे पास एक अपना इंटेलिजेंस होता है। इसलिए रोबोट्स और ये कंप्लीट ऑटोमेशन अभी पॉसिबल नहीं है। It will take some time maybe, but complete automation की तरफ अभी भी दुनिया वहाँ तक पहुँचने में बहुत दूर है। जैसे आ, मार्स रोवर मार्स पे काम कर रहा है, बट उसको that is a completely automated robot, but उसको यहाँ से संदेश भेजा जाता है, प्रोग्राम्स अपडेट किए जाते हैं कि क्या करना है। So that is seventy five twenty five twenty five का रेशियो चल रहा है कि ठीक है सेवेंटी फाइव परसेंट वो खुद कर रहा है, ट्वेंटी फाइव परसेंट हम कमांड दे रहे हैं।
बिल्कुल, एग्जैक्टली। और ये शायद बहुत ज़रूरी है कि हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ साथ अपना इंटेलिजेंस, जो ह्यूमन इंटेलिजेंस है, उसका भी हम इस्तेमाल करें।
डेफिनेटली।
टेक्नोलॉजी बहुत तेज़ी से एडवांस हो रहा है और हम उस एडवांसमेंट के साथ जुड़ने के लिए लगातार, उसके साथ कोप अप करने के लिए हम लगातार कोशिश कर रहे हैं।
हम्म।
ये जो टेक्नोलॉजी के ऊपर इतनी डिपेंडेंसी है, इसे आप कितना सही मानते हैं? हर चीज़ का एक दो एस्पेक्ट होता है, आपके अकॉर्डिंग क्या बेनिफिट्स हैं और क्या इसके लूपहोल्स हो सकते हैं आगे चलकर?
आ, हर एक टेक्नोलॉजी जब आती है या कोई भी टेक्नोलॉजी जो दुनिया में एग्जिस्ट कर रही है, इसके लॉज हैं, फ्लॉज हैं, इसके अपने फ़ायदे भी हैं। अगेन मैं एग्जांपल लूँगा मोबाइल फ़ोन का। आप दो मिनट में किसी से भी बात कर सकते हो, बट इसके फ्लॉज भी सबको पता हैं। I don't need to explain, इसके ऊपर पूरी की पूरी फिल्म बनाई है रजनीकांत सर ने <laughs> कि क्या क्या नुकसान है मोबाइल फ़ोन से।
एग्जैक्टली।
टेक्नोलॉजी का भी यही है, तो टोटल डिपेंडेंसी भी मैं सही नहीं मानूँगा टेक्नोलॉजी की तरफ, बट टेक्नोलॉजी आपके जीवन को बेहतर बनाने के लिए है। आ, आप कोई भी काम कर रहे हो, लेट्स से पहले आप आप लेट्स से कोई भी काम कर रहे हो बिना किसी मशीन के हेल्प के, आ, आप हाथों से कुछ लिख रहे हो, अब आप कंप्यूटर पे अगर लिख रहे हो तो आपने हाथों से अगर कुछ ग्रामेटिकल मिस्टेक करा है तो आपको पता नहीं लगेगा, बट कंप्यूटर आपको बता देगा। So technology is helping you, technology is the enabler, technology is never a complete replacement for anything. वो हमेशा से आपके लाइफ को बेहतर बनाने के लिए है। वहाँ पे आप उसको रिप्लेसमेंट की तरह मत देखिए। टेक्नोलॉजी से लोग पता नहीं क्यों डरते हैं। टेक्नोलॉजी I feel like कि ये जो ऑटोमेशन है, ये टेक्नोलॉजी है, these are there to help us out कि हम अपने जीवन को अच्छे से जी सकें। ट्रेन्स कोलिजन के लिए जो डिवाइसेस बनी है, कार कोलिजन के लिए जो डिवाइसेस बन रही हैं, अभी जो कार्स आ रही हैं दे आर असिस्टेड ड्राइविंग. अभी महिंद्रा ने कुछ कारें निकाली हैं, उसमें असिस्टेड ड्राइविंग है। सो बेसिकली अगर सामने कुछ क्रैश हो रहा है या कुछ भी हो रहा है तो ऑटोमेटिक ब्रेक लगेगा उसमें। तो technology is helping you out आपके जीवन को बेहतर बनाने में। सो इससे डरने की तो ज़रूरत नहीं है। uh, जो कॉन्स की हम बात करते हैं, बिल्कुल सही कह रही हैं कि ओसामा बिन लादेन भी इंजीनियर थे। <laughs> और
एग्जैक्टली, ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन आपने यहाँ पे कहा कि कंप्यूटर में अगर आप कुछ टाइप करते हैं तो वो उसमें ऑटोमेटिकली वो आपको ग्रामेटिकल मिस्टेक या जो भी स्पेलिंग मिस्टेक्स होते हैं आपको बताते हैं कि आप यहाँ पे गलत हैं। जब कंप्यूटर्स ऑफिसेज में आने लगे थे, गवर्नमेंट प्राइवेट कहीं भी, तो एक डर सा लोगों में आया था कि शायद वो इंसानों को रिप्लेस कर लेंगे।
हम्म
तो ये धीरे धीरे अब कम हो गया, लोग इसके साथ यूज टू हो गए, इसके साथ आराम से अब अब काम करना शुरू कर दिया लोगों ने।
एंड आज ये रिक्वायरमेंट बन गई है।
Exactly exactly. और अब क्या है कि जब ये हम ऑटोमेशन की तरफ बढ़ रहे हैं, पार्शियल हो या फुली ऑटोमेशन हो, जब हम बात करते हैं कि रोबोट्स हैं हमारे ऑफिसेज में काम करेंगे, जो जिस तरीके का भी काम है, तो एक फेयर लोगों के दिल में आ रहा है कि कहीं वो ह्यूमंस को ना रिप्लेस करते हैं।
हम्म
ऐसी बहुत तरह की मिथ्स हैं। आपने कहा कि टेक्नोलॉजी ऑब्वियसली हमारे लिए अच्छा है, हमें आ, हमारे काम को इनेबल करने में ज़्यादा अच्छे से हम उस काम को कर सकते हैं, एफिशिएंसी हमारी बढ़ाती है। आप इसे किस तरह देखते हैं? Because अभी भी अवेयरनेस की कमी है, लोग नहीं जानते। As a Robotics Expert, चूँकि आप खुद इसके साथ जुड़े हुए हैं, बच्चों को सिखा रहे हैं, जगह जगह जा रहे हैं, विदेशों में भी आप वहाँ पे गए हैं और लोगों को बताया है, दिखाया है, सेमिनार्स आपने अटेंड किए हैं। हम चाहेंगे, जानना चाहेंगे as a Robotics Expert आपकी क्या जिम्मेदारी बनती है, किस तरीके से आप लोगों को बताते हैं कि जो रोबोट्स हैं वो आपके पूरक हो सकते हैं लेकिन आपको रिप्लेस नहीं कर सकते हैं, किस तरीके से आप समझाते हैं?
अ, इसके दो तीन ना बहुत सटीक एग्जांपल्स होंगे। पहला एग्जांपल तो आपने खुद रखा कंप्यूटर्स का। जब कंप्यूटर्स आए थे तो उस टाइम पे लोगों ने बहुत अपोज किया था, बहुत सारी हड़तालें हुई थी उस टाइम पे। एवरीबॉडी वाज आफ्रेड कि कंप्यूटर्स आएंगे और जॉब्स चली जाएंगी, हम क्या करेंगे। लेकिन अगले दस सालों में ये समझ में आ गया कि बिना कंप्यूटर्स के आपका जीवन नहीं पॉसिबल। आज के लाइफ में आप कंप्यूटर्स हटा दो, there is no life. बहुत सारी चीज़ें नहीं कर पाओगे आप। आप नेटफ्लिक्स पे मूवी नहीं एंजॉय कर पाओगे और भी एक हज़ार चीज़ें हैं जो आप नहीं कर पाओगे बिना कंप्यूटर्स के। Same goes with the technology. जब कंप्यूटर्स आए थे उस टाइम पे एजुकेटेड नहीं थे लोग, एजुकेट नहीं किया गया उनको कि कंप्यूटर्स ओरिजिनली क्यों लाया जा रहा है, आपको इससे क्या हेल्प मिल सकता है। सो, वो जो हेल्प है वो बहुत ज़रूरी है, वो जो एजुकेशन है वो बहुत ज़रूरी है। अभी रिसेंट का एग्जांपल देखिए, कोविड का जो आ, आ, टीका लगना शुरू हुआ था, तो कोविड के टीकों में लोगों के बीच एक मिथ फैला दिया गया था कि टेस्टेड नहीं है, ऐसा है, टीका बनाने में तीन साल लगते हैं, पाँच साल लगते हैं।
फेज़।
डेफिनेटली लगते हैं, बट टीका बनाना अगर अर्जेंसी पे हो, आपको मैंडेटरी होगा जल्दी से जल्दी करना, तो you will skip some procedures out of it. तो लोगों को आपको एजुकेट करना पड़ेगा। रोबोटिक्स के साथ ये चीज़ है, लोग अभी सोच रहे हैं रोबोट आने के बाद इंसान चले जाएंगे, इंसानों की जॉब्स चली जाएंगी। आ, सीवर सीवर जब क्लीन करते हैं, हर साल कितने ही लोग मरते हैं, कितने सारे sewer cleaning, drainage cleaning agents मरते हैं और स्टाफ मर जाते हैं सीवर में फंस के। अगर वहाँ पे हम रोबोट्स डाल के भेजें बॉर्डर्स पे, कितने सारे सिपाही मरते हैं, अगर हम उन पे आ, उनके जगह पे रोबोट और असिस्टेड मशीन्स रखें जो कि अपने आप स्पाई कर सकें, अपने आप ज़रूरत पड़ने पे they can take decisions, तो कितनी lives we can save, right. तो रोबोटिक्स जो है, मैं फिर कहूँगा, रोबोटिक्स ऑटोमेशन ये आपके जीवन को बेहतर बनाने के लिए, आपके साथ कदम से कदम मिला के चलने के लिए, इसको आप इस डर में ना देखें कि आपकी जॉब चली जाएगी। यस, एक एक एक्सटेंट तक जॉब जाएगी, बट कुछ नए जॉब्स क्रिएट होंगे। अभी टेस्ला की गीगा फैक्ट्री लग रही है इंडिया में, टेस्ला अपनी कार्स बनाएगा इंडिया में।
उसके लिए लोग कहाँ से लाएगा वो? यूएस से तो लाएगा नहीं, इंडिया से ही लोग लगेंगे और वो स्किल्ड लोग लगेंगे। तो आपको अपनी स्किल्स बढ़ानी पड़ेंगी। आप only because you are saying कि रोबोट आने से जॉब चला जाएगा, that means you are not ready to adopt the technology. अगर आप एवोल्यूशन में नहीं आना चाहते।
लेकिन इन सब के बीच में, इन सब के बीच में Vivekanand जी एक बात यह है कि सबसे बड़ी चीज़ है अवेयरनेस प्लस एजुकेशन। आपने यहाँ पे एजुकेशन की बात की, awareness as a robotic expert आप अपने एंड से क्या करते हैं कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसको अडेप्ट करें, इसके साथ you know friendly behaviour उनका एक डेवलप हो जाए, आप किस तरीके से करते हैं?
यस, अवेयरनेस सबसे ज़रूरी है। सो, uh, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, ये एक दिन की बात नहीं है। हम लोग कैसे कर रहे हैं, uh, हम क्या करते हैं बेसिकली हम बच्चों को ही इसमें इन्वॉल्व कर रहे हैं। We are teaching the students की robotics is not a rocket science, आप अपने घर पे कर सकते हो इसको एंड आप uh, बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट कर सकते हो। आपको कोई इंजीनियरिंग करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एक रोबोटिक्स इंजीनियर बनना चाहते हो या एक रोबोट बनाना चाहते हो तो ऐसा नहीं है कि आप uh, जब तक कोई बहुत बड़ी डिग्री नहीं करोगे आप नहीं बना पाओगे। What we are doing, कई बार पेरेंट्स को समझाना पड़ता है, तो बच्चे बेस्ट माध्यम है। बच्चों को हम शॉर्ट टर्म वर्कशॉप्स देते हैं, चार दिन का पाँच दिन का हमने वर्कशॉप दिया कुछ बच्चों को, हमने उनको हैंड्स ऑन करने दिया, उनको हमने कुछ हार्डवेयर दे दिया, आ, कुछ प्रोग्राम्स करवा दिए हमने उनको। बच्चे अब खुद से बेसिक रोबोट बना रहे हैं, बहुत बेसिक रोबोट्स जो let's say यहाँ पे स्टेज पे चल रहा है, इस टेबल पे रख दिया, इस टेबल से वो रोबोट नीचे नहीं गिरेगा। सो, बच्चों ने ये समझा कि कैसे कंप्यूटर प्रोग्रामिंग और हार्डवेयर मिलके काम कर रहे हैं। पेरेंट्स ने वो देखा कि वाओ, मेरे बच्चे ने चार दिन में एक रोबोट बनाया है। सो बेसिकली वो रोबोट मार्केट में कहीं भी यूटिलाइज नहीं हो पाएगा, उसका कोई रियल सिग्निफिकेंस नहीं है, बट उस रोबोट का यूज़ करके आपके बच्चे ने कुछ सीखा है जो वो आगे बना सकता है। और आपके घर में रोबोट है, अब आप उससे फ्रेंडली हो रहे हो, तो you are getting to know him, know the robot कि ठीक है ये क्या क्या कर सकता है। और अब आप उसको डिफरेंट आयामों में देखने लग गए हो। जैसे अभी रिसेंटली आईओटी आने लग गई हैं, आप गूगल असिस्टेंट है, अलेक्सा है, आप एक आवाज़ पे आपके लाइट ऑन हो जाएगा, लाइट ऑफ हो जाएगा। सो बेसिकली ये आपके जीवन को आसानी कर रहा है, तो आप इनको अपने घर में आने दो, welcome them, बहुत काम आएंगे।
बहुत सारे गांव जो हैं, सुदूर गांव जो हैं, जहाँ जहाँ बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो शायद इंटरनेट को बहुत बेहतरीन तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से यूज़ करना नहीं जानते अभी अभी भी। ऐसे में अगर उनके सामने रोबोट्स ला के रख दिया जाए, असीम संभावनाएं हैं, जाहिर सी बात है, क्योंकि आपके अंदर क्या काबिलियत है वो आपका इलाका तय नहीं करता है, आपके अंदर जो काबिलियत है वो आप खुद तय करते हैं। बहुत अच्छा इंजीनियर बन सकते हैं हम, बहुत अच्छे रोबोटिक्स हम एक्सपर्ट बन सकते हैं, लेकिन उन बच्चों तक रीच, पहले तो रीच बहुत ज़रूरी है, तभी हम वहाँ से निकाल कर ला पाएंगे और उन्हें बता पाएंगे ये दुनिया इतनी बड़ी है, ये प्लेट पूरा दुनिया उनके लिए एक प्लेटफॉर्म है। आप एज अ Robotics Expert, जो कि आप बच्चों के साथ भी जुड़े हैं, उन्हें इन्वॉल्व करना चाहते हैं, आप क्या कुछ करते हैं, कैसे अवेयरनेस क्रिएट करते हैं, क्या स्कीम्स भारत सरकार और गवर्नमेंट ऑफ बिहार के साथ में मिलकर कैसे एक प्लेटफॉर्म जनरेट करते हैं, एक ब्रिज क्रिएट करते हैं ताकि आप उन बच्चों तक पहुंच सकें और उन्हें भी मेन स्ट्रीम में ला सकें?
बेसिकली ये एक ऐसा सवाल है जिससे मैं खुद भी बहुत ज़्यादा कोरिलेट करता हूँ because I come from a village. हालांकि मेरा गांव जो है पटना से काफ़ी नज़दीक है, बट फिर भी गांव गांव है। तो मैंने काफ़ी सारी चीज़ें फ़ील की है वहाँ पे। आज भी गांव में थोड़ा सा स्लो है इंटरनेट, आज भी वहाँ पे ब्रॉडबैंड नहीं है। और अगर आपको कुछ सीखना है इंटरनेट से, आपको ब्रॉडबैंड चाहिए, डेढ़ जी बी में कुछ नहीं होता। दूसरी बात जो आपने खुद बताई कि मोबाइल का सही इस्तेमाल, मोबाइल का सही इस्तेमाल भी आधे लोगों को नहीं पता है। बहुत सारे लोग उस इंटरनेट का सही यूज़ नहीं कर रहे हैं। टिकटॉक के फैंस ज़्यादा हैं रादर देन कोई लर्निंग ऐप देख लो। तो आपको चुनना पड़ेगा, you have you have got all the tools, लेकिन आपको उसमें से चुनना पड़ेगा कि कौन सा आपको चाहिए। रही बात हम उनके लिए क्या कर रहे हैं, uh, मेरा एक पर्सनल गोल है जिसको मैं थोड़ा सा बता दे रहा हूँ अभी, बाद में एलाबोरेट करेंगे इस पर, बाद में आएंगे कि uh, मैं चूँकि गांव से आता हूँ और मैं बहुत ज़्यादा गांव से जुड़ा हुआ हूँ, plus business, obviously I am doing a business, लेकिन बिजनेसमैन कोर नहीं हूँ मैं, मैं थोड़ा बहुत सोसाइटी के लिए भी कुछ करना चाहता हूँ। सो मेरा एक पर्सनल गोल है कि मैं एक बस बनाऊँ, बस के अंदर पूरा लैब लगाऊँ, रोबोटिक्स लैब, और उसको लेके दूर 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 दराज के गांव में जाऊँ, बच्चों से मिलूँ, उनको बताऊँ, उनको दिखाऊँ कि क्या होता है robotics. But that is something जिसमें टाइम लगेगा, वो अभी नहीं होने वाला है। अभी हम क्या कर रहे हैं, आ, तीन चीज़ें हैं। एक जो मैं पर्सनल लेवल पे कर रहा हूँ कि जितने ज़्यादा स्कूल से हम ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे कनेक्ट हो पा रहे हैं दूर दराज के गाँवों में, हम उनसे कनेक्टेड हैं। We are giving them free weekly lectures, हम उनके टीचर्स को पढ़ा रहे हैं। सौ बच्चों को बहुत मुश्किल होगा कि हम पढ़ा पाएँ, या मैंने मान लीजिए एक ट्रेनर दे दिया, सौ बच्चों को मैं एक दूर दराज के गांव में पढ़ाऊँ, पॉसिबल नहीं हो पाता है कई बार। हमने क्या किया कि हमने उनको एक्सपोजर दे दिया। एक्सपोजर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपको पता ही नहीं होगा कि ये चीज़ एग्जिस्ट करती है तो आप उसके बारे में सोचोगे नहीं। एक पर्सन जिसको पता ही नहीं कि एप्पल आईफोन होता है, वो कभी सोचेगा नहीं उसको ख़रीदने के बारे में। ऐसी ही बड़ी सारी चीज़ें हैं जो बच्चों को नहीं पता है। तो the major thing is the exposure, and I always think of giving them that exposure कि उनको वो एक्सपोजर कैसे मिलेगा। तो वो एक्सपोजर के लिए यही है कि हम उनको फ्री में ऑफर करें, ठीक है, उनको बताएं हम कि ये होता है। अब उनको पता ही नहीं कि ये होता है तो उसके लिए वो पे नहीं करेंगे, उनको पहले फ्री में हमें देके बताना पड़ेगा कि ये होता है। तो हमने उनके लिए काफ़ी सारे प्रोग्राम्स डिज़ाइन किए हैं और आ, मेरे जो मेंटोर हैं मनीष गौड़, उन्होंने अभी रिसेंटली एक प्रोग्राम लॉन्च किया है। एक रुपये लेते हैं हम कई बारी, ही चार्जिंग जस्ट वन रुपी पूरे साल का में भी कई बारी, कि just pay and use the platform. जितने सारे कोर्सेज हमारे पास टेक्नोलॉजी में, रोबोटिक्स, एआई, आप सब कुछ यूज़ करो, आप सब कुछ पढ़ो, हम आपके टीचर को ट्रेन कर देंगे, आपका टीचर हमारे पास आएगा, आपका टीचर बताएगा कि हमारे बच्चों को आप ये करवा दीजिए। ये हो गई जो हम कर रहे हैं।
नीति आयोग के बारे में आप जान रहे होंगे। नीति आयोग ने recently Atal tinkering programme launch किया है अटल इनोवेशन मिशन के अंदर।
हम्म।
uh, मैं अटल टिंकरिंग लैब का जो इनका प्रोग्राम है एंड इनका जो एम अटल इनोवेशन मिशन है उसमें बिहार का रीजनल मेंटर ऑफ चेंज हूँ। So I am kind of guiding whole schools in Bihar कि आपको रोबोटिक्स में क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, क्यों करना चाहिए। uh, अच्छे अच्छे स्कूल्स को मैंने मेंटर किया है, पटना के आधे स्कूल्स को मैं मेंटर कर रहा हूँ। इसमें एक चीज़ बहुत कॉमन जो दिखी है और गवर्नमेंट की तरफ से जो आई है वो ये है कि government is very much interested in helping them, but कई बार आपको खुद भी एफर्ट लेना पड़ेगा। तो कई सारे स्कूल्स बहुत अच्छे से चला रहे हैं उन लैब्स को, कई सारे स्कूल्स नहीं चला पा रहे हैं, कई सारे स्कूल्स हैं जो आसपास के गाँव से बच्चों को बुला रहे हैं। और इसका मेजर मोटिव यही था, अटल टिंकरिंग लैब्स का मेजर मोटिव यही था कि कोहर्ट बेस्ड लर्निंग हो। दूसरे बच्चे जिनके स्कूल में रोबोटिक्स लैब नहीं है और वो अफोर्ड भी नहीं कर सकते, उनके स्कूल में अगर आप रोबोटिक्स लैब लगा भी दोगे तो आ, आपको पता है क्या होगा उसका। तो जो स्कूल्स अच्छे से उसको चला पा रहे हैं उन स्कूल्स की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी के आसपास के बच्चों को बुलाएं। अगर कहीं दूर किसी स्कूल में कोई सुन रहा है, if you want us कि हम आपके गांव में आएँ, आपके बच्चों को पढ़ाएं रोबोटिक्स, तो आप कनेक्ट कर सकते हो। तो दुनिया बहुत छोटी हो गई आज, इंटरनेट युग है, एवरीथिंग is ever connected. आपको पता है कि आपको क्या करना है, लेकिन अगर आप करना ही ना चाहो तो फिर कुछ नहीं किया जा सकता है। तो नीति आयोग का बहुत बड़ा सपोर्ट है इसमें। अटल टिंकरिंग लैब बहुत एक एम्पावर्ड चीज़ है और दूर दराज के गांव में भी बच्चा हुआ बैठा हुआ बच्चा बना सकता है। मैं मेरे कुछ स्टूडेंट्स हैं धनबाद से, आ, बहुत गाँव धनबाद के दूर दराज के गांव से आते हैं, लेकिन अच्छे अच्छे रो, रोबोटिक्स के अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स पे they are working. Patna से बहुत दूर पे कुछ बच्चे हैं, मुजफ्फरपुर तो फिर भी शहर हो जाता है, बट उनके दूर गांव में निकल जाओ आप, समस्तीपुर के पीछे गांव में निकल जाओ, वहाँ से बच्चे कई बार फ़ोन करते हैं कि सर ये है। आ, साल 2017 में मैंने झारखंड सरकार के साथ एक प्रोग्राम में एज अ मेंटर पार्टिसिपेट किया था, जूनियर इनोवेटर कॉन्क्लेव। उसमें बच्चे मुझे झारखंड के छोटे छोटे गांवों से फ़ोन करते थे, चूँकि उन्होंने न्यूज़पेपर में आर्टिकल दिया था, वहाँ पे मेरा नंबर डाला हुआ था, छोटे छोटे गांव से बच्चे फ़ोन करते थे। तो ये है कि बच्चे करना चाहते हैं, उनके लिए प्रोग्राम्स बना के देना मेंटर का काम है, जो टीचर उनको पढ़ा रहा है उनका काम है। एंड टीचिंग एक जॉब नहीं है, it's a responsibility.
Exactly.
मैं हमेशा ये मानता हूँ कि अगर आप टीचर हो, डजेंट मैटर आपको कितना कम पे मिल रहा है, कितना ज़्यादा पे मिल रहा है, you are responsible for somebody's life, you are responsible for somebody's learning. चूँकि मेरे पापा खुद टीचर हैं तो मैं इस बात को अच्छे से समझता हूँ कि उन्होंने कैसे, मैं मैंने उनको देखा है कि वो कहीं पे घूमने गए हुए हैं हम लोग, और जैसे ही तीन बजेगा वो घर जाने को बेचैन हो जाएंगे कि नहीं नहीं बच्चे आने वाले होंगे पढ़ने के लिए। तो मेरे पापा को पूरा गांव गुरुजी बुलाता है, पूरा गांव, मतलब उन्होंने पहले पहली पीढ़ी को पढ़ाया, उनके बाबूजी को, <laughs> अब उनके बच्चे पढ़ने आते हैं।
सो, टीचर का बहुत बड़ा रोल है यहाँ पे दूर दराज के गाँव में, और सरकार बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, और हम तो हैं ही रोबोटिक्स पढ़ाने के लिए।
Exactly exactly. चलिए रोबोटिक्स पढ़ाने के लिए, लेकिन आप जानते हैं कि India is a developing economy, हम बहुत फास्ट डेवलप कर रहे हैं सारे फील्ड्स में, सारे एस्पेक्ट, सारे प्लेटफॉर्म्स पे।
हम्म।
इन सब में टेक्नोलॉजी के बेहतर क्रियान्वयन का की, की परिकल्पना कितनी ज़्यादा ज़रूरी है?
टेक्नोलॉजी के बेहतर क्रियान्वयन के लिए अगर कहा जाए कि इसको कैसे और अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं हम, तो अगेन मेंटरशिप के ऊपर सारी बात आके ख़त्म हो जाती है। स्कूल्स का बहुत बड़ा रोल है इसमें। जो स्कूल्स हैं अभी, जो सिटीज़ में भी जो स्कूल्स हैं, अगर मैं मैं एक एग्जांपल के साथ शुरू करूँगा इसको। जब मैं 2016 में बिहार वापस आया था और मैंने सोचा था कि मैं यहाँ पे चलाऊँगा टेक प्रो लैब्स को, मैं यहाँ पे चलाऊँगा कंपनी को, आ, बहुत सारे लोगों ने मेरे से एक सवाल पूछा था कि why Bihar, and I was like कि why not Bihar. आप जब भी कोई काम करना चाहते हो तो आप चुनना चाहते हो वो जगह जहाँ पे कंपटीशन कम हो। मेरे लिए यहाँ पे कंपटीशन कम था। स्कूल्स अडॉप्ट नहीं कर रहे थे, तो आपको अडॉप्ट करना पड़ेगा। स्कूल्स को पता हो गया है आज ये बात, स्कूल्स को आज ये बात पता है कि आ, कितनी ज़रूरी है टेक्निकल एजुकेशन। अगर आप टेक्निकली साउंड नहीं हो, मे बी अगले दस साल बाद you are jobless, you are not even employable, आपको जॉब नहीं मिलेगी अगर आपको टेक्नोलॉजी नहीं आती है तो। आज ही देख लो, आपके पास अनस्किल्ड लेबर कम हो गया है। अगर आप स्कूल स्किलफुल हो स्किलफुल हो अभी लोगों ने वर्क फ्रॉम होम किया because they were skillful. तो टेक्नोलॉजी का जो क्रियान्वयन है उसमें स्कूल्स का बहुत बड़ा रोल है और स्कूल्स को इसको अडॉप्ट करना चाहिए। इवन अभी N E P, national education policy, उसमें भी टेक्निकल एजुकेशन पे बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है। N C E R T is working on a complete syllabus so that technology का जो क्रियान्वयन है उस पर बढ़ावा दिया जाए। तो स्कूल, हम ना आ, हमारा एजुकेशन सिस्टम, हमारा बिलीफ सिस्टम जो पेरेंट्स का, हम स्कूल्स कॉलेज पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हैं। मैंने एक कॉलेज में एडमिशन लिया, मैंने एक स्कूल में एडमिशन लिया, मैं पूरी तरह से खुद को छोड़ दूंगा स्कूल के हवाले, कॉलेज के हवाले कि आपने जो पढ़ाना है, आप जो पढ़ा दोगे बस वही मेरे लिए दुनिया है। तो स्कूल्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, उनको अडॉप्ट करना पड़ेगा ये टेक्नोलॉजी। और अगर आप ये सोचोगे कि मैं अडॉप्ट नहीं करूँगा, एंड this is evolution, ये होगा, आप नहीं अडॉप्ट करोगे तो आप पीछे रह जाओगे। सी द वेस्टर्न कंट्रीज, वहाँ पे फाइव जी कब का लॉन्च हो चुका, they are testing next level of next generation of connectivity. NASA बहुत आगे है इसरो से, still there is competition, but
लगातार लगातार प्रयास किए जा रहे हैं, क्योंकि जब आप किसी विकास की प्रक्रिया में आगे बढ़ते हैं तो आपको धीरे धीरे आगे बढ़ना होता है।
किए जा रहे हैं। हाँ,
खासकर जब आप इतनी बड़ी आबादी लेकर बढ़ते हैं तो आपको बहुत ही सबके साथ सबके बारे में सोचकर आगे बढ़ना होता है, अडॉप्ट करना होगा।
और आपको अडॉप्ट करना पड़ेगा। अगर आप अडॉप्ट नहीं करोगे तो भी चीज़ें चलेंगी।
और बहुत
अगर मैं बोलूँ कि आ, मैं कोई भी एक एग्जांपल ले लो, आप किसी भी चीज़ को ले लो कि मैं इस टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट नहीं करूँगा, मैं फाइव जी पे नहीं जाऊँगा, कोई बात नहीं, पूरी दुनिया आगे बढ़ जाएगी, मैं वहीं रह जाऊँगा। सो, आपको आना पड़ेगा टेक्नोलॉजी इवोल्यूशन में, it's a part.
Robots एक ऐसा चीज़ है जिसे अडेप्ट करना हम लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है अभी के समय में, लेकिन अडेप्ट करने के साथ साथ हम उसे कनेक्शन कब क्रिएट करते हैं? जब हमारा बेनिफिट वहाँ से निकल कर आता है। सपोज़ एक बिजनेसमैन है, उसने रोबोट अपने घर में रख लिया, एक कोई इंसान है अपने घर का काम करने के लिए उसने रोबोट को रख लिया या अपने आप को असिस्ट करने के लिए उसने रख लिया। लेकिन जब आप एक बच्चे को बताते हैं कि आप आके हमारे साथ रोबोटिक्स पढ़िए, रोबोटिक्स में आगे बढ़िए, तो एक बहुत बड़ी चीज़ होती है कि जब तक हम उससे करियर पॉसिबिलिटीज़ को एसोसिएट नहीं करते, उसको जोड़ते नहीं हैं, तब तक हम उसको ब्रॉड लेवल पे एक बड़े प्लेटफॉर्म पे लेके जाने की हम बात नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली हमें लगता है कि एक टाइम के बाद हमें कहीं पहुंचना है और हमारे लाइफ में इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आए। तो आप करियर अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में हमें बताएं।
करियर अपॉर्चुनिटीज़ पे आते हैं रोबोटिक्स को लेके, और ये बहुत वास्ट फील्ड है। सबसे पहली चीज़ जो है हाईली प्ले हाईली पेएबल, बहुत ज़्यादा पे स्केल है इसमें। अगर आप स्किलफुल हो, इवन आप एंट्री लेवल रोबोटिक्स डेवलपर हो, you will be paid nicely and handsomely. हमारे इंडिया में हम सक्सेस को इसी से कंसिडर करते हैं कि कौन कितना कमाता है। So this is a highly payable skill and highly payable job, robotics. दूसरी चीज़, the fields जहाँ पे रोबोटिक्स की नीड है, I don't think कि मेरे को बताने की ज़रूरत है ऑलरेडी। अभी स्पेस टेक में देख लो आप, अंतरिक्ष विज्ञान में सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है रोबोट्स की। आप अ, अभी मंगलयान है, मार्स पे रोवर चल रहे हैं, दो रोवर्स भेजे अमेरिका ने, India is trying, India we are building, तो एक फील्ड वो हो गया। दूसरा डिफेंस, डिफेंस के अंदर अभी रिसेंटली डीआरडीओ, डीआरडीओ में बहुत सारे काम चल रहे हैं इस चीज़ के ऊपर। सी ए I R करके डीआरडीओ ने एक एजेंसी बनाई है, central centre for artificial intelligence research, twenty twenty में बनाया था, ट्वेंटी फोर्टीन में बनाया है इन्होंने। ये डीआरडीओ ने लॉन्च किया था स्पेसिफिकली इसी चीज़ के लिए। सो, यहाँ पे चाहिए तो लोग ही। अब मेरे को अगर रोबोटिक्स आता है और आपको रोबोटिक्स नहीं आता, you are saying कि मैं आपके यहाँ पे आके सीख लूँगा, तो मैं आपसे आगे हूँ, first thing. So I have a better employability option in the market. दूसरी चीज़, uh, कुछ और फील्ड्स बताता हूँ मैं आपको जहाँ पे रोबोटिक्स की बहुत ज़्यादा नीड है। मेडिकल, हेल्थ, हेल्थ टेक जिसको कहते हैं। And if I when I am talking about robotics, जब मैं रोबोटिक्स बोल रहा हूँ तो इसको प्लीज़ इससे मत समझिए कि सिर्फ एक चलता फिरता आदमी जैसा, मेरे जैसा दिखने वाला रोबोट बनाने वाले हो आप।
एक कॉमन कॉन्सेप्ट लोगों के अंदर यही है।
एक कॉमन कॉन्सेप्ट, हाँ, basically when I am referring to robotics, मैं रेफर करूँ टेक्नोलॉजी को, टेक्नोलॉजी एट द कोर कि ठीक है ये गमला है, मैं इस गमले को थोड़ा स्मार्ट बनाना चाहता हूँ कि मैं इसके ऊपर हाथ करूँ और ये म्यूजिक बजाने लग जाए। सो बेसिकली मैं कोड लिख रहा हूँ इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स के ऊपर, मैं कुछ कंप्यूटर लैंग्वेज में लिख के डाल रहा हूँ कि भैया ये काम करना है आपको, ठीक है। तो अब आपके पास बहुत सारी स्किल्स आ गई। आपको हार्डवेयर पता है कि हार्डवेयर कैसे ऑपरेट करता है, मोटर कैसे चलता है, कंप्यूटर कैसे काम कर रहा है। आपको सॉफ्टवेयर पता है कि उस मोटर को एक सॉफ्टवेयर पे र-, आ, उस मोटर पे एक सॉफ्टवेयर डाल के कैसे रन कराना है। सो आपका ब्रॉड हो गया, एरिया आपका बढ़ गया। आपको सिर्फ प्रोग्रामिंग नहीं आती, आपको सिर्फ सॉफ्टवेयर बनाना नहीं आता, आपको उस सॉफ्टवेयर को किसी हार्डवेयर में डाल के चलाना आता है।
चलाना आता है।
So you, you are now multi disciplinary skillful person. आपको ये भी आता है, आपको ये भी आता है, आपको ये भी आता है। तो आज के डेट में we want to be jack of all master of none. तो आपको थोड़ा थोड़ा सब आता है, चलेगा, कुछ भी नहीं आता है या फिर आप एक चीज़ जानते हो जिसमें आप मास्टरी हो, चांसेस are कि ठीक है थोड़ा सा हो सकता है, बट इवेंचुअली रोबोटिक्स एक ऐसा फील्ड है जिसमें आपको सब कुछ थोड़ा थोड़ा आता है।
हम्म।
तो दो फील्ड्स मैंने आपको बताए थे, स्पेस टेक, दूसरा हमारा था हेल्थ टेक के ऊपर हम बात करें तो कोविड में टाइम, कोविड के टाइम्स में चाइना जहाँ से कोविड फैला उसने कितनी तेज़ी से कंट्रोल किया, because they have already emphasised, उन्होंने टेक्नोलॉजी को तगड़े लेवल पे यूज़ किया है, अपने स्कूल्स में बच्चों को टेक्नोलॉजी पढ़ा रहे हैं, उन्होंने ऑटोमेशन का इतना तगड़ा यूज़ किया है, उनके यहाँ पे आज कोरोना नहीं है।
हम्म। हम्म।
उन्होंने रोबोट्स का यूज़ किया हॉस्पिटल्स में भेजने के लिए, और हम यहाँ पे हमारे, हमने भी अच्छे अच्छे रोबोट सजेस्ट करे, हमारे पास जो स्टूडेंट्स थे उन्होंने अच्छे अच्छे रोबोट सजेस्ट करे हॉस्पिटल्स में। कुछ हॉस्पिटल्स में रोबोट्स यूज़ भी हुए, आपने भी देखा होगा कि आ, हर दिन न्यूज़ में आ रहा है कि इस रोबोट, ये हॉस्पिटल में ये रोबोट यूज़ हो रहा है।
हम्म।
बट कहा जा रहा है, अगर बोला जाए तो आग लगने पे हमने कुआं खोदना शुरू किया। So we should be better prepared for that. ऐसा पैंडेमिक कभी भी आ सकता है फ्यूचर में, और टेक्नोलॉजी बहुत बड़ा सपोर्ट होगा उसमें। तो ये तीन फील्ड्स हुए अभी, और ऐसे ही हज़ारों, मतलब छः सात फील्ड्स और हैं जिसमें रोबोटिक्स का बहुत बड़ा यूटिलाइजेशन है। एजुकेशन में अगर आपको रोबोटिक्स आ रही है तो आप एजुकेट ही कर सकते हो लोगों को। आप स्कूल्स में चले जाओ, teach them, there will be at least कोई ना कोई स्कूल आपको ज़रूर रखेगा। तो there are number of schools जो इसको अडॉप्ट कर रहे हैं। तो एम्प्लॉयबिलिटी भूल जाइए, ये बहुत बड़ी चीज़ है। एम्प्लॉयबिलिटी इसमें है ही है, there is a guaranteed employability, आप मेरे से लिखवा के ले लो। दूसरी चीज़ एंटरप्रेन्योरशिप। आज startup India is booming, we are talking about startup startup startup. Let's say मेरे को रोबोटिक्स आती है, uh, मेरे को रोबोटिक्स आती थी, मैंने रोबोटिक्स कंपनी स्टार्ट की जिसमें मैं रोबोट बनाना सिखा रहा हूँ लोगों को, राइट। आपको रोबोटिक्स आती है लेकिन आपको सिखाने की ज़रूरत नहीं, आप लोगों को रोबोटिक्स मत सिखाओ, आप एक डिवाइस बना लो, एक सिंपल, आप एक सिंपल कोई भी डिवाइस बना सकते हो जो आपको लगता है कि ये डिवाइस फ्यूचर में काम आएगा।
काम आएगा।
कोविड के टाइम पे बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी डिवाइसेस बनाई and they made good amount of money out of that, क्योंकि उनको टेक्नोलॉजी आती थी, उनको हार्डवेयर सॉफ्टवेयर के साथ खेलना आता था, और हम वही खेलना सिखाना चाह रहे हैं। आपका बच्चा खिलौने खरीदता है, रिमोट वाले खिलौने, हम आपको सिर्फ इतना कह रहे हैं कि आप रिमोट वाले खिलौने खरीदो मत, ये किट खरीद लो, उसको खुद बनाने दो।
तो उसमें ज़्यादा मज़ा है, उसमें आपका बच्चा कुछ सीखेगा भी और वो खुद से खिलौना बनाएगा भी। आज आपका बच्चा रिमोट वाला खिलौना बना रहा है, कल वो खिलौना अपने आप चल रहा होगा, कल वो खिलौना उसकी आवाज़ पे चल रहा होगा, कल वो खिलौना उसके एंड्रॉयड फ़ोन से कनेक्ट होकर चल रहा होगा। सो, एक ही किट के अंदर आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाएंगे और आपके बच्चे को सीखने के लिए बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। और नॉलेज जो है, टेक्नोलॉजी इज़ द फ्यूचर, ये मेरे को बताने की ज़रूरत नहीं है, सब लोग समझ रहे हैं ऑलरेडी। तो आपको इसमें आना चाहिए। हम लोग बच्चों को यही बताते basically, and we never throw them कि ठीक है आप जॉब के लिए भागो। India was never like this कि हम जॉब करना है जॉब करना है। हम लोग हमेशा से एक आत्मनिर्भर कंट्री थे, हम हमेशा से खुद के काम में यकीन रखते थे। भारत में सब लोग एंटरप्रेन्योर्स थे।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि हम हमारी जो भारत की धरती है वो गांधी की धरती है, नेहरू की धरती है, तो हमें पता है कि आत्मनिर्भर भारत, जब पूरा वर्ल्ड अभी अभी खुद को स्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहा था इस पेंडेमिक के बाद, ये बात कही जा रही थी कि खुद को आप सेल्फ डिपेंडेंट बनाइए।
हाँ जी।
तब हम हमने ये बात तब भारत से ये बात तब भारत से निकली थी जब हम आज़ादी की लड़ाई अपनी लड़ रहे थे, तब हम आत्मनिर्भर भारत की बात कर रहे थे। बहरहाल आपने बहुत अच्छी जानकारी दी और हमें बताया, हमारे दर्शकों को बताया कि इसमें रोबोटिक्स में क्या-क्या हम कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं, हम किन चीज़ों को लेकर आगे बढ़ सकते हैं और हम क्या-क्या चीज़ें अपने जीवन में हासिल कर सकते हैं इसके ज़रिए। साथ ही साथ हम अपने देश के विकास में भी योगदान दे सकते हैं, क्योंकि जब आप कुछ भी करते हैं तो कहीं ना कहीं आपका जो रिजल्ट निकल कर आता है आपके देश के लिए, आपके राज्य के लिए, आपके प्रांत के लिए होता है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे स्टूडियो में आए और इतनी अच्छी बातचीत के लिए, इतनी जानकारी प्रदान के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you ma'am.
तो ये थे हमारे आज के मेहमान जिन्होंने हमें बताया कि टेक्नोलॉजी कितनी ज़्यादा ज़रूरी है और जाहिर सी बात है हमारे माननीय प्रधानमंत्री भी डिजिटल इंडिया की बात करते हैं, आत्मनिर्भर भारत की बात करते हैं और ये आत्मनिर्भरता का रास्ता कहीं ना कहीं इन सारे कारकों से होकर गुजरता है। तो ज़रूरी ये है कि हम इन चीज़ इन सारी बातों को गहनता से समझें, जानें और इसके लिए काम भी करें। दर्शकों, आप तो जानते हैं कि Bihar-Bihan अपने आखिरी पड़ाव पर आ चुका है अब, तो फटाफट से आप हमारा पता नोट कर लीजिए ताकि आपके जो ख़त है वो हम तक लगातार पहुँचते रहें। तो हमारा पता है निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र, फ्रेजर रोड, पटना आठ शून्य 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 एक। हमारा ईमेल एड्रेस है director D D K Patna at the rate Gmail dot com.